हुले दोस्तो आज हम आपको बताने जा रहा है कि जीपाण क्या होता है और जीपान में कौन-कौन सी उक्प्मेंट होते हैं तो आप जो सामने देख रहे हैं यह जीपान है और जिस बॉक्स में बीवी नन लिखा है इसे एफ़ टीपी बॉक्स कहते हैं हमारा जो भी फाइबर होता है, जो आप देख रहे होंगे, ये काले कलर का केबल, ये केबल हमारी OLT से आती है और ये FTP बाक्स में लगती है, FTP बाक्स से फाइबर का पैज काड हमारे OLT में लगता है, तो मैं आपको इसको ओपन करके दिखा रहा हम, ये हमारा FTP बाक्स है, इसको FDMS box भी बोलते हैं, आप देखेंगे कि ये देखिए फाइबर का जो कोर है, ये आया हुआ है, और ये यहाँ स्प्लाइस किया गया है, इसके बाद स्पाइस कार्ड के जरीए, ये हमारा इस पाइप के जरीए, इस जीपॉंड ओंटी में आया हुआ है, तो इसको हम कहत आते हैं, ये जीपॉंड में क्या क्या आता है, तो आप सामने देख रहे होंगे, सामने जिस मसीन है, इसको कहते हैं OLT और इसको कहते है CCU, मैं इसको ओपन करके दिखाए दे रहा हूँ, आप इसमें देखेंगे कि जो सामने मैंने खोला हुआ, मैं दूर से दिखाए दे र the Oh and being sorry on T कहते हैं और इसके बाद नीचे जो है सीसीयू कहते हैं यह पाउर सप्लाइ के लिए होता है इसमें सोलर पाईनल का केबल ली आयाwrite हुआ होता एसमें और यह हमारा आउटुट होता इस से यह जो है charging होती ते solar charging की light जलती रहती है इसके वाट FC charging AC आन जब अगर बिजली हम लगा देते हैं तो FC charging AC यह दोनों लाइट है आन हो जाती है बैटरी लो होने पर यह इंडिकेशन होता और अगर हमारा solar channel जो है या फाल्टी हुआ यह उसमें धूल लग जाती है बोल्टेज सही से नहीं निकालता तो यह एपसी फाल्ट का मैसेज देने लगता है एलीटी जलने लगता इसके बाद बीच में स्क्रॉल बटन है जिससे हम डिस्प्ले को जला सकते हैं और डिस्प्ले को चेंज भी कर सकते हैं जैसे आप देखेंगे बटारा बैटरी का बोल्टेज और कितना बैटरी में परसेंटेज यह लोड बता रहा है और अब यह ऐसे चेंज होता रहेगा इसके बाद बता रहे है कि सोलर पैनल आन है और मेंस का बोल्टेज जीरो है यानि एसी से में नहीं लगा हुआ है इसके ब एक बॉक्स यह लागा हुआ इसको हमीं स्प्लीटर कहते हैं मैं आपको दिखा दे रहा हूं यह स्प्लीटर होता है यह देखिए स्प्लीटर होता है इसमें एक फाइबर आके यहां से चार हम उसको बना सकते यानि यह फाइबर के पावर को स्प्लीट कर देता है यह वन यह जो ओएंटी है इसमें यह कुछ लाइट है जल रहे हैं इसमें पहली वाइफाई है जब वाइफाई चलता है तो वाइफाई यह दूसरा फॉन फॉन टू इसमें कालिंग भी व्युश्था है अगर आपको लेंड लाइन उसको भी जोड सकते हैं यह पॉन यह पॉन लाइट बराबर जलती रहेगी इनकेस फाइवर कटता है तब यह अलारा मॉइल जलती है और जो पावर यह जब हमारी मसीन आन होती हिसे पावर की लाइट जलती है तो दोस्तों आसा करता हूं कि आपको वीडियो पूरा सोंज में आ गया होगा और जीपाउन के बारे में यह पूरा जानकारी थी हम आगले वीडियो जल्दी पनाएंगे जिसमें आपको इस से आगे की जानकारी देंगे धन्यवाद